राम राम आप देख रहे हैं प्रदेश का नंबर बन और सबसे भरो सिमन न्यूज चैनल इंडिया न्यूज हर्याना आपके साथ हूं मैं सोनल गहिया साधे चार साल चला बीजेपी जेजेपी का गडबंधन आखरकार तूट गया है गडबंधन तूटने की अफवाहें तो बहुत पहले से थी लेकिन दोनों पार्टीज के नेता इसे सिरे से नकार रहे थे लेकिन लोगसभा चुनाव से कुछ वक्त पहले ही गडबंधन में दरार आ गई ये गडबंधन क्यो तूटा? ये सियासी गल्यारों में चर्चा का विशाय है लेकिन जेजेपी की मानने तो उन्होंने लोगसभा चुनाव में 10 लोगसभा सीटों में से 2 सीटों पर चुनाव लड़ने की मांग बीजेपी के सामने रखी थी कि महीं विपक्ष भी गडबंधन तूपने पर लगातार हमलावर है कि मैं आपको एक चीज बड़े अच्छे तरीके से कह सकता हूं कि हमने जो आखरी एंडिये की हमारी चर्चा की मीटिंग हुई थी उसमें भी यह विश्य रखा था कि 500 रुपया पेंशन कर दो आपके दस सिटिंग एंपी हैं हम दस के दस सीटों पर आपका साथ देने को त्यार हमारे एक इशू पूरे गोश्टना पत्तर का जो हम पूरा नहीं कर पाए वो हमारी मांग थी उसको अमने रखा उस इशू के उपर विचार के लिए समय मांगा गया और सुबह मैंने तो इस्तीफा नहीं दिया क्योंकि सीम रिजाइन करते हैं तो पूरी कैबिनेट रिजाइन हो जाती मुख्य मंत्री जी ने रिजाइन किया बीजेपी की बैठक हुई सरकार वो पहले भी अकेले बना सकते थे अब भी बनाई है उस समय उनको हमारा सयोग चीए था उनने लिया आज उनको लगा कि हम अपने दमपर बना सकते हैं उनने बना लिए मेरे पास जो सुविधाय थी विजिन आर्ज मैंने भी सारी डिटर्न कर देखी कुछ लंबी चुड़ी बात नहीं आप लोगों ने बताई दिया कि दुशन जी ने उनसे दो सीटों के मांग की थे और हमारा जो करम शेतर है जो हिसार और विवानी सीटे वो डिमान की थे और पहले भी हम वहीं से लड़ते हैं तो अब हाँ क्या पेज फसा है ये तो जाने भाई जनोंने मना किया है दुशन जी ने तो लास ये भी कह दिया भाई एक भी सीट ना दो लेकन हमारा जो चुना बने आना का नहीं हुई है तो तो देखो वो ही जवाब दे सकते हैं उसका अगर घटना के ना आते से मैं कह सकता हूं तो एक ही है कि जो जेजेपी के लोगों ने लोकसवा की सीटों के बारे में जो डिबांड की थी जो कि बहत्तियंता पालिटी की पहले से 10 की दस सीटें भार्ति जंता पार्टी के चुनाव चिन पर लड़कर के हमने नेंदर मोदी जी के जोले में दिये हुई है वो ही हमारा अगला मनसुबा है इसलिए के इंद्रिय जो हमारा नेत्र तो है उनसे उन्होंने बादचित की होगी तो उसमें से उनको हम लोगों ने अपने आप फु लोग सबागे शेटने लड़ेंगे उसी में से आगे के समने ने हुए हैं तो ये तो एक घटनाक्रम हो सकता है मेरे को लगता है कि जेजेपी दिखावे के रूप में इन्होंने अलग की है और फिर ये कहें कि आप सदन में दस के दस हमेले बाहर रहेंगे इसका सीधा मसलब यह है कि भारतिय जंता पार्टी और जेजेपी का जो परदे के पीछे का गठ बंदन हो आज भी है यह ना सिर्क पूरों नान था मगर कोई एक का एक ठोज जानकारी के अधार पर साड़े तीन महीने पहले सिरसा में मैंने ये कह दिया ता सावजिनिक मंद से कि इनका अगोशिक समझोता समझोता तोड़ने के लिए हो गया ताकि चुनाओ के समय इस पार्टी को अलग दुबारा से भाजपा मैदान में उतरवाएगी कि क सवाम नेता इसको लेकर अपने अपनी बात कह रहे हैं और इसी बीच अलग अलग पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं उनसे भी हम ऑपीनियन लेंगे क्योंकि जो सियासी गल्यारों में चर्चाएं तेज हैं उस पर सही जवाब यही लोग दे सकते हैं नेहा दवन बीजेपी की प्रवक्ता है आपका बहुत-बहुत स्वागत है नेहा जी वेदप्रकाश विद्रोही कॉंग्रस के प्रवक्ता है आपका बहुत-बहुत स्वागत है वेदप्रकाश जी एडवोकेट मंदीब बिश्नोई जेजेपी के प्रवक्ता है आपका बह गडबंधन तूट चुका है या फिर सोचा समझाए एक नया गडबंधन पैदा हो चुका है सौनल पूरे प्रदेश के सामने पूरे देश के सामने मीडिया के माध्यम से जब अलग लग दोनों की राहें हो चुकी है तो इस बारे में कहना की गडबंधन रहे हैं या तूट चुका है यह तो नहीं सियासी गल्यारों में चर्चाएं यह भी तेजे कि एक नया गडबंध अंदर खाने हो चुका है मैंने इसलिए आप से सवाल किया देखिए लाजनीती में दुश्यन चोटाला जी एक सकारत्मक छवी के और सकारत्मक नेचर के और सकारत्मक विचारधारा के धनी है जो बात उनके चेहरे पर उनके मूँ से निकलती है जो आज उन्होंने मीडिया है और राहे संहर्श की हमने करनी है पहले भी संहर्श किया है आगे भी संहर्श होगा और जो विस्तार से उन्होंने बताया कि व冷 Rush anderen तो हम दस की दस पर दोमारा से चुनाव लड़ेंगे तो दुशन जी नहीं कहा कि हम दो सीटों की हमारी ओफर थी अगर वह आप मंजूर नहीं करते हैं तो इक आवन सो रुपे का एक जो व्रिदावस्ता सम्मान पेंशन जो चोड़ी देविलाल जी का लगाया हुए पौदा वह एक्यावंद सो कर दीजिए हम दस की दस पर आपकी वदद कर देए हमें हर्याना प्रदेश के उन बुजर्बों से सब्मान से जावा जो पूर मुख्यमंत्री हैं उन्होंने तो इस बात कर कहीं भी जिक्र नहीं किया एक्यावंद सो रुपे पेंशन की बात देखिए पूरों मुख्यमंत्री जी उस मिटिंग में नहीं थे बीजेपी का सिस्ट नेत्रत विस बात से अगर कोई इंकार करे तो वो पता सकते हैं मुख्यमंत्री माहोदय ने कि जो विशे उनके सामने आया वो उन्होंने बता दी इसकी अलग हटके कोई विषे है तो उन्होंने यह भी कहा कि वो उनकी जानकारी में नहीं है इसका मतलब कि केंद्रिय अंपरतों के बीच में एंडीय की जो बैठक थी दुश्यन चोटारा जी के और मत्या और राष्ट्री अध्यक्ष्ट जो जी जिलन भारतिंता पार्टी के हैं उनके बीच में जो बैठक में जो बात हु में हम जिस परकार से उप चुनाओं में हमने किया था उस परकार से दोबहारा से करते मैं तो एक बात और कहूंगा भी देपेंदर हुगदा जी ने ये कहा कि वोट काटने के लिए ये अलग बीजेपी की और इनकी रणनीती है कि अलग-अलग विपक्षी वोटों को अलग-अलग कर दिया जाए इसका मतलब कॉंग्रेस के पले आज वोट नहीं है वो बहुत की बात नहीं कर पाती ना उनके पास वोट है ना कोई बात है क्योंकि जो उन्होंने दस साल तक भ्रस्टाचार का खेल खेला था उसको जनता भी भूली नहीं है ठीक है ठीक है ठीक है सुग्भीर तावर जी मुस्कुरा रहे हैं बहुत तेर से तो भी आपने सुना किदार बचा नहीं है पूरी तरह से हम तियार हैं और इसी बीच आप भी ताल ठोख चुके हैं राजनीती में हर्याना की राजनीती में आप अपने जिन्तापार्टी उस पर पूर्ण तो चुरितार्स और प्रासंगिक है मर्ज बढ़ता गया जूजू दवा की बारे जन्तापार्टी को जमना पार बेजने वह ली जन्नाएक जिन्तापार्टी को आज जवाब देना पड़ेगा किसानों पे जब अत्याचार लाठी चार्ग और जेल बेज़ने का भी से चल रहा था उसका समर्सन जिन्नाइक जिन्ता पार्टी ने किया कारे कानूनों का समर्सन जिन्नाइक जिन्ता पार्टी ने किया और अंदाता का जो आंदोलन रहा तेरा मीने का उसका विरोग जिन्नाइक जिन्ता पार्टी ने किया इसके अलावा जो अभी आंदोलन दो जो चल रहा है नियुनतम समरसर मुले गारंटी कानून को लेकर उसमें जिस परकार से किसान के रास्ते में कील काटे बिछाने का काम जब ये सरकार में सामिल से उस वक्त हुआ और उन किसानों का इन्होंने विरोध किया इसके अलावा जो अभी जन्याजिंदा पार्टी के प्रवक्ता जिस तरह से बात कर रहे थे 500 पेंसन की वह साड़े क्यार साल होगे साड़े क्यार साल से आज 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 आपको जावन सोगी याद आई है यह तो आपका चुनावी गोशना पतर में था आपने क्यों नी प्रेसर बनाया अगर आपने कोई वापस लेना था ठीक है बिलकुल अगर साजी सरकार चल रही थी तो उम्मीद थी कि यह काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था ठीक है नेहा जी नेहा जी का रूख कर लेते हैं नेहा जी आपने सुना अभी आमाद में पार्टी के प्रवक्ता को भी और जन्नाएक जन्नता पार्टी की तरफ से क्या बात कहीं वो भी आपने सुनी क्या ऐसा लैक ओफ कम्मिनिकेशन रहा कि रीजन्स ही क्लियर नहीं हो पाए क्योंकि लोगसभा सीटों के सीट शेरिंग पर बात नहीं बनी या फिर एक्क्यावन सो रुपे पैंशन की बात नहीं बनी चार साड़े चार साल तक सरकार जो है वो बहुत ही शांदार तरीके से चली गडबंधन में लेकिन अचानक से क्या गडबंधन तोड़ने का एक कारण ही चाहिए था या फिर किसी तरह का कोई और फाइदा देखे सोनल जी सबसे पहले तो मैं यहीं काऊंगी कि साड़े चार साल का हमारा जेजेपी के साथ में जो गडबंधन था वो भारती जनता पार्टी का जो हर्याना की जनता को एक वादा था सथाई सरकार देने का वो हमने निभाया जेजेपी ने भी बहुत अच्छा निभ अब की बार 24 के लोगसभा और विधान सभा के चुनाओं से पहले का अगडबंदन रहे यह जरूरी नहीं था इस पर भी चर्चा होने थी हमारे शिर्ष नेतितर प्रमत्री मनोहरला जी को भी सुना आपने बाइट सुनाई कि उन्होंने यहीं कहा कि चर्चा हुई थी दो स पर हम मारी तरफ से एक का उफर था उन्होंने एक का उफर एकसेप नहीं किया अभी मैं दुष्ण जी का भी वयान सुन रही थी और जेजेपी के परवक्ता भी वही बयान बोल रहे थे मुझे लगता है कि जेजेपी अब जो है वो कोई इस एंगल को की गडबंधन पूता है इसको एक भावनात्म को राजनितिक रूप देने के लिए अब ये एक शगूफा जो है इन्होंने छेड़ दिया है कि हमीं क्यावन सो रुपे जो है कर रहे थे करना करवाना चाहा रहे थे जिस पर वीजेपी राजी नहीं हुई मैं आपको यह बताना चाहूंगी सूनल कॉंग्रेस के समय में बुड़ापा पेंशन जो है वो हजार रुपे थी उसको आज तीन हजार रुपे करना भी भारतिय जनता पार्टी और जेजेपी के सरकार नहीं किया था और हम ही वो लोग हैं जिनोंने इसको आगे बढ़ाया है और तीन हजार रुपे तक पहुँच जाया है बुड़ापर सम्मान निधिक ने इतना जादा इजाफा किया उसमें तो यह हमारी सरकार की बदोले के संभव पाया था तो आज यह बात कहना जेजेपी का बिलकुल सही यह बात लगती है कि अब वो राजनितिक एंगल इसको देना चाह रहे हैं जनता के सामने इस चीज को कैश करना जाए है कि हम तो सरकार के साथ थे लेकिन वीजेपी का जो है वो स्तर डाउन करने के लिए और जनता को भावनात्मक एंगल में मोडने के लिए इस स्टेटमेंट को मुझे लगता है बोला जा रहा है जो कि सरसर गलत है मैं उस टाइम पीरेड का सम्मान कर लोग सभा के चुनाव के लिए और मुझे रखता है यही भाव आपको भी रखना चाहिए दूसरी बात जहां तक अभी जी सोनल आठीक है वेद प्रकाश विद्रोई जी जुड़े हुए मैं नेहा जी फिर से लोटूंगे आपके पास वेद प्रकाश जी से रेक्शन ले वेद प्रकाश जी मेरी आवाज पहुच रही है आप तर उत रही है सोनल जी वेद प्रकाश जी देखिए कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से अलगी प्रतिक्रियाएं आ रही है अभी हमने दिपेंद्र जी को सुना उनका साफतार पर यही कहना है कि यह तो अंदर खाने जो ह होते की का राज क्या है वह जरा समझा दीजी सोनल जी राज निती में केवल जो बोला जाता है उसी से इसलेशन नहीं होता बिट्विंदा लाइन भी विश्लेशन होता है जब हमने क्यार मैंने पहले कहा था कि इनके तोड़ने का समझोता हो चुका है तो आमने कोई गल्स तो बड़ी बात के दनी है इन्होंने तो जमना पार करने के नाम पर वोड मांगी थी और जमना पार तो नहीं किया उनकी गोद में बैठ गए दूसरी बात यह कह रहे हैं कि वह इक वंचु रुपए कर देते तो हमें एक शीट की वी ज़रूत नहीं थी मैं आप से पूछना जाता हूं स्वाट्यार साल से रों मुखमंतरी थे यह बात वो स्वाट्यार साल पहले भी कह सकते थे कि अगर जी क्यावन सो रुपए नहीं करोगे तो मैं सरकार में नहीं रोओंगा एट दिन भी नहीं का तब कहा जब लोने परदे के पीछे बात करकर गटबंदन कि सब्धा विरोधी वोटों का पटवारा करसें ये कह रहे हैं कि मैं कांग्रेस के पास वोट नहीं एंगर कांग्रेस को घबराएगी हम तो आपका तेरा बेनकाब कर रहे हैं आप जन्ता में जाने लाइक ही नहीं है क्योंकि जो जिनों ने आपको वोट दिया था वो अगर हम मिलकर चुनाव रहेंगे तब भी आ रहेंगे आप किसी तरह अपनी चुनावी वेटर नहीं पार करनी है तो ये इनकी रन्निती है कि वोटों का पटवारा हो जाए तो शायद कुछ पाइदा हो जाए इसलिए हम कह रहे हैं दूसरी बात आपने आज तक कभी सुना है कि कोई किसी सरकार को विश्वास मत ले और विरोधी दलो वो अपने विधायकों को तीन लाइन का विपजारी करें कि विधान सवा में नहीं जाओगे ये तो विपजारी होता है कि आप फना के पक्समें बोड़ दो या फना के पक्समें मत बोड़ दो कहरें विधान सव करते तो क्या मालूम दो निर्दली आज बाजबपा को समरतन दे रहे हैं वो कांग्रेस को देते हैं वाजबपा को देते हैं तो यह तो राजनीती है ना गड़बंदन में रहते हैं तो सारे दाग धुल जाते हैं लेकिन उसके बाद फिर अलग-अलग तरहें कि प्रतिकिया प्रियानी शुरू हो जाती है ठीक है मैं लास्ट बात हो मैं लास्ट बात हो और सोनल जी मैं बड़ी गंभीरता से कह रहा हूँ इडी-CBI के दमाब से समझोता हुआ था यह कुछ भी कहें अगर मेरी बात तथ्यात्म ग्रूप से गलत हो तो कभी भी माफ्य मांगने को तयार रहता हूँ आजे चोटाडा के खिलाफ आए से अधिक समपत्ति का मामला चल रहा है पांच साल से CBI तारीक नहीं ले रही अंतिम स्टेज पर है केवल दो तीन गवाब हुगताने है दो पेसियों में फैसला हो सकता है पर पांच साल से कोई भी कोट के अंदर दिल्ली कोट में चल रहा ह ताकर कि जजब्वा को ग्लेक मेल किया जावक एक जब्वांच साल चल रहे हैं और मंदीप श्नूई जी मुस्कुरा रहे हैं जवाब देने के लिए मंदीप मिश्रु जी देखे किस तरह का राजनीती का एक भौकाल कहेंगे हम होता है कि जब कोई बात सामने आ जाती है उसके अंदर खाने तमाम पोलिटिकल पार्टी अपनी अपिनियन रखती है लेकिन सवाल अंदर खाने एक पार्टी जो गटबंधन तोड़ती है क्या उस पर खड़ा नहीं होता आपके पाच MLA कहां गए वो lack of trust क्यों develop हो गया जब आपकी पार्टी ने बहतर शांदार काम किया तो आपके MLA क्यों गायब हो रहे हैं आपकी पार्टी का तो संगठित रहना बनता था ना निश्चित तोर पर देखे जन परतिनिधी जनता के दुवारा चुना होता है और हमारे दस विधायक चुंकर के आई और जनता और प्रदेश की जो उस वक्त जो मैंडेट दिया उसकी जरूरत के इसाब से प्रदेश को एक साइस सरकार साड़े चार साल तक गठ बंदन में रह करके हम ने दी जहां तक पांच विधायकों का सवाल है इस बारे में तो विधायक ज़्यादा जवाब दे सकते हैं हमारे प्रेस कॉंफेंस में बात कहीं कि अगर विधायक दल के नेता के तौर पर कोई बात होगी तो दुश्यन जी उस पर निर्ने लेंगे और प्रदेश के संगठन के तौर पर होगे तो निर्सान सिंग जी उस बात पर पूरी विवेचना करके और पूरे विस्तार से उसके पर को कारवाई होगी तो वो करेंगे दूसरी बात मेरे आमादमी पार्टी के साथी बहुत ज़्यादा किसान और फसल के अर्मेस्पी के उपर बात कर रहे थी आज भी गटबंदन सरकार ने मैस्पी पर पिछले साड़े चार साल में अधिक्तम फसलों को मैस्पी पर खरीदने का काम किया और किसानों के जो फसल का दाम था उनके खातों में विजवाया ये कलियर करें कि पंजाब में इनकी सरकार है सो विधायकों के साथ एक बहुत बहतरीन थंपिंग मैजरोटी के साथ पंजाब के किसानों ने और व्यापारी ने इनकी सरकार बनाई इन्होंने कितनी फसले मैस्पी पर खरीदने का काम किया दूसरा इस मौझूदा जो आंदोलन था इसके उपर भी माननी उच्चन एले ने जो पंजाब सरकार को फटकार लगाई जिस प्रकार की विवस्ता है वहां पर खैलाने का काम किया उस सरकार को फटकार लगाई उसका ये जवाब वेद्परका सुद्रोई जी बारबार एक बाद कह रहे है कि दुष्चन जी ने पीछे कहा कि ओला वरिष्टी में पंदरा मार्स तक हम इसकी प्रेशल विर्दावरी करके मुख्यमंत्री है कल और मुख्यमंत्री नुक्सान का मुख्यमंत्री पहले जारी करते ऐसी डिमांड दुष्चन जी सामने नहीं आया गडबंदन तूटने के बाद दो नेताओं का इस तरह से मिलना और वेद्प्रकाश विद्रोही जी जिस तरह का जिक्र कर रहे हैं कि ये कोई समझाता आए अंदर खाने कोई और बात चल रही है क्या उस मीटिंग के बारे में किस तरह की सुबुगाहिट है क सोनल सोनल बिल्कुल उस बात पर यह बताओंगा कि दुश्यन जी ने प्रेस कॉंफेंस के मादेम से भी कहा कि और मैंने पहले भी बताया कि दुश्यन जी बड़े सकारात्मक विचारधारा बड़ी पॉजिटिविटी वाले एक युवा नेता है परदेश का युवा उन प कि एक मुलाकात शिष्टचार के नाते थी उसके बाद मनौहरलाल जी ने भी अपने जो करमचारी थी उनके साथ उन्होंने चाएनास्ता किया ढूश्यन जी उप मुख्यमंतरी थे उन्होंने अपने सरकारी स्टाफ के साथ जलपान किया और उनको बहुत अच्छी शुब क लेकर के आज तक जो भी उने मिले हैं उनका वो अच्छे से जनता के सामने भी रख रहे हैं बड़ी पॉजिटिविटी के साथ वो जाते हैं किसान ही तेशी है युवा ही तेशी है और एक बात और कहूंगा कि हमारे घोषना पत्र की लगभग सभी बातें चाहें वो पचास क बिल्कुल बिल्कुल हर वरक की आदाई हर वरक के लिए काम किया कोई ऐसा नहीं है कि ना किया हो केवल एक चीज रहे गई थी 500 रुपेगी पैंशन वाला मामला रहे गया था और निश्चे तोर पर ये जब बलास्ट में बात आई तो ये कह दी कि हमें 500 पैंशन कर लेकिन आप जनता के बीच जाते हैं तो आप भी 500 रुपेगी बात जरूर करते हैं पैंशन की बात करते हैं नेहा जी बहुत जल्दी से तेखे सॉनल जी मैं बस इता ही कहना चाहंगी कि जो भी मिटिंग मानने हैं मुख्यमंतरी जी की और पूर्ड डिप्टी मुख्यमंतरी दिकी रही वो यही बात हो सकती है देखे आप भी अगर ये चैनल चोड़ कर कलको कहीं और चैनल में जाएंगी तो आप जिनके साथ काम क करते हैं उनको अपनी आखरी बाई बाई तो बोलेंगी न और जो भी अपना कारेकाल रहा उस तक की चर्चा भी करेंगी कि अच्छा काम किया हम सबने मिलकर वही ही एक बैठक थी ऐसा नहीं होता है कि आप जिनके साथ काम करें और उनको आपका अगर बंदन अगर तूट जा तो उसके बाद हम एक दूसरे की शकल भी नहीं देखेंगे ऐसा कोई राग द्वेश उत्पन हो जाए ऐसा बिलकुल भी नहीं है और जहां तक बात है अभी कॉंग्रेस की या आमारे पाटी की तो वो तो मीनमेक निकालने का काम करते हैं विपक्षय उनका काम है वो हर क अब सकते हैं विजेंदर सिंग के पाले से खबर तो कुछ और ही है कि पाला बदला नहीं पाला बदलवाया गया ठीक है ठीक है चलिए इस पर भी हम चर्चा करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आपका नेहा धवन जी वेद्प्रकाश विद्रोही जी एड़ोकेट मंदीप साथ जुड़े थे गडबंधन तूटने की असली वजह क्या रही और इस गडबंधन तूटने के आगे के राजनीतिक मायने क्या होंगे ये वक्त बताएगा लेकिन फिलहाल तमाम पार्टी अपनी तरफ से इसको साधने की पुरजोर कोशिश कर रही है वक्त एक छोटे से प्रेका फोरण होगे हास